हेलो गाइस तो गैसे हैं आप सब तो आज मैं आपको इस वीडियो में कुछ मैजिक दिखाने वाला हूं तो इक वीडियो के लाज तक बनी रहेगा तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आपको अपना ब्राउजर उपन कर लेना है फर्स्ट अपॉल मैं बता देता हूं कि अगर आप यह फोन में करना चाते हैं तो फोन से भी हो जाएगा तो आपके अपने कि क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है और वहां पर टाइप करना है न्यू प्रोफाइल पिक और अगर पीसी में आप इसको बना रहे है तो यहां पर भी अपने कोई भी ब्राउजर को ओपन करके यहां पर हमें सर्च करना है न्यू प्रोफाइल पी हमें आप इसको new profile pick ठीक है और यहाँ पर हमें देख सकते हैं यहाँ पर हमें इमेज़ स्लेक्ट करने के लिए चूज चूज फोटो तो हम इस पर क्लिक कर लेंगे और हम कोई सबी एक इमेज को स्लेक्ट कर लेंगे जो हमें अपने प्रोफाइल के लिए स्लेक्ट करना है या पिर अगर आपको एडिट करना है तो आप अपने अलग अलग चीज़ के लिए इसको आप योज कर सकते हैं बेसिकली यह फोटो एडिटिंग के लिए है तो हम यहाँ से अपना इमेज select कर लेते हैं तो मैंने यह वाला image select कर लिए और यहां पर बस कुछ time के लिए processing time लेता है अच्छी यह server पर work करता है तो तो थोड़ा time यह लेगा मुश्किल से 30 seconds ज्यादा से ज्यादा देखिए हमारा जो time वो complete हो चुका है और हमारी image को कितने easy way में इडिट कर दिया है काफी cool लग रहा है तो यहां पर देख सकते हैं उपर five variant में आपका जो image है वो इन्होंने export करके हमें दिया हुआ है हम अलग-अलग change करके देख लेते हैं तो देख सकते हैं यहां पर काफी cool दिख रहा है यह वाला भी और यह थर्ड वाला भी काफी अच्छा दिख रहा है फोर्ट जो है यह इसने काफी smooth कर दिया image को और यह हमारा जो पाचवा है इन्होंने बिल्कुल इसको vector में कनोट कर दिया है तो काफी cool लग रहा यह भी और यहां पर नीचे देख सकते हैं यहां पर एक और भी दिया हुआ इसन इन्होंने यहां नीचे वाला आपसर हम चेक करते हैं देखते हैं इससे क्या होता है तो जो इन्होंने image को crop कर दिया था किसी frame में यहां पर इसको full दिखा रहे हैं तो फिलाल मैं first वाला ही करके देख रहा हूं और यहां से आप इसको download भी कर सकते हैं तो मैं इसको download कर लेता हूं कापी अच्छा लग रहा है तो देख सक होते हैं यह image हमारी download हो चुकी है ठीक है फिर से हम back कर लेते हैं फिर से हम एक image को select करते हैं और कोई सबी यहां पर देख लेते हैं यह image को select करते हैं तो फिर से थोड़ा सा time wait करना पड़ेगा थोड़ा time देना पड़ेगा तीस सेकंड बस और tips हो गया फाइब यह भी complete हो चुका है तो देख सकते हैं काफी अच्छा लग रहा है यह काफी easy way में इसको इसने edit कर दिया है फिर से मैं बता देना चाहता हूँ कि यहां से इस image को हम download कर सकते हैं यहां से तो मैंने वो करके दिखा दिया आपको I hope हमारी वीडियो आपको पसंद आयोगी अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आयो तो हमारे वीडियो को like करें और हमारे चैनल को subscribe करें और comment box में हमें अपना opinion जरूर सेयर करें ऐसे ही नए नए वीडियो के लिए हमारे चैनल को subscribe करें Thank you झाल